Hello everyone, so welcome to my channel in GLAMBEAUTYY'S, myself Khushboo Singh. आज की वीडियो में आपके लिए मैं बिल्कुल सिंपल और शोवर बॉर्डर वाली प्लेन साड़ी को परफेक्टली ड्रेप करने का तरीका लेकर आई हूँ। साड़ी की लेंथ है 5.5 मीटर, जो कि हर साड़ी की एक नॉर्मल लेंथ होती है। यहाँ पे मैंने शेप वेयर वाली पेटीकोट यूज़ की है और अब साड़ी की कॉर्नर को लेकर हम राइट साइड से इसको टक करना शुरू करेंगे। टक करने में अगर आपको प्रॉब्लम होती है तो नीचे की तरफ लेंथ आप एक बार देख लीजिए कि आपको कितनी रखनी है और उस हिसाब से अपने सिर्फ राइट हैंड की अंगूठे का इस्तेमाल करते हुए आप इसको टक कीजिए। एक बार टक कीजिए, उसके बाद इसको टाइटली घुमाते हुए आप इसकी राउंड को कंप्लीट कर सकती हैं। तो आपकी Saree draping की पहली स्टेप जो है वो कंप्लीट हो चुकी है। दूसरी स्टेप में हम साड़ी की दूसरी एंड पे जाएंगे, जो कि इसका पल्लू है। इसको हम रफली गैदर करेंगे, पर ध्यान रखेंगे कि इसका जो ऊपर वाला बॉर्डर है वो ऊपर ही रहे और नीचे वाला जो बॉर्डर है वो नीचे ही रहे, क्योंकि कई बार यहाँ पे बिगनर से गलती हो जाती है और बॉर्डर उलट फेर हो जाती है, तो इसका ध्यान रखेंगे। और अब सबसे पहले हम यहाँ पे लेंथ मेज़र करेंगे। लंबी लेंथ हमेशा आपको आपकी अपीयरेंस को लॉन्ग दिखाती है, तो इसीलिए आप लंबी ही पल्लू रखिए। अब यहाँ पे मैंने पेग लगा दिया है, अभी हम इसको अरेंज नहीं करेंगे, इसको हम बाद में अरेंज करेंगे। पेग मैंने इसलिए लगाया है ताकि आगे की स्टेप करते वक्त हमें कोई परेशानी ना आए। कमर वाली ट्रिक को मैं काफ़ी ज़्यादा ही आसान कर देती हूँ। यहाँ पे सिर्फ आपको आपकी बॉर्डर को नेवल से क्रॉस करते हुए दूसरी लेग तक ले जाना है और फिर यहाँ पे आपको एक SAFETY PIN लगा देनी है। SAFETY PIN लगाते टाइम अगर आपको किसी टाइप की भी प्रॉब्लम हो रही है तो आप एक बिंदी का इस्तेमाल कर सकती हैं, जिससे कि आपकी फैब्रिक को नुकसान नहीं होगा। अब हम आ जाते हैं अपनी सेंटर प्लीट पे। सेंटर प्लीट बनाने के लिए मैं राइट के साइड को ही हमेशा चूज़ करती हूँ, क्योंकि ये मेरी बिल्कुल परफेक्ट साइड होती है प्लीट्स अरेंज करने की। और अब हम सिर्फ एक प्लीट को राइट की तरफ घुमाते हुए इसके ऊपर और सारी लेंथ को अरेंज करेंगे। अब थोड़ी सी लेंथ ना हम अपनी लेफ़्ट की साइड पे छोड़ देंगे। ये आपको आगे की स्टेप में पता चल जाएगा ये लेंथ हम किस लिए छोड़ रहे हैं। और अब हम अपनी राइट की फर्स्ट प्लीट को थोड़ी सी ज़्यादा चौड़ी कर लेंगे। यहाँ पे हम ना पेग लगाकर छोड़ देंगे। अब जो हमारी हिप प्लीट इनकम्प्लीट रह गई है इसको हम कंप्लीट कर लेते हैं। जहाँ पे हमने पिन लगाया था ना उसके आगे वाले हिस्से को हमें पकड़ना है और उसको ट्विस्ट करना है, घुमाना है दो तीन बार और फिर इसको इस तरीके से टक कर देना है। इससे आपकी परफेक्ट फिटिंग मिल जाएगी आपको।
और अब हम अपनी सेंटर प्लीट की नीचे की लेंथ को सेट करेंगे। पूरी प्लीट को हम अपनी लेफ़्ट हैंड की तरफ घुमा देंगे और उसी तरीके से इसको हाथों से प्रेस कर देंगे। तो इस तरीके से आप बिल्कुल परफेक्शन के साथ खुद ही अकेले सक्षम हो साड़ी को ड्रेप करने के लिए। देखिए, साड़ी स्टार्टिंग में लगती लॉन्ग है, लेकिन जब आप इसको ड्रेप करना चालू करोगे ना तो आपको पता भी नहीं चलेगा कि आपने कैसे इतनी लंबी लेंथ को अच्छे से ड्रेप भी कर लिया है। अब यहाँ पे हम हल्की सी सेटिंग करेंगे, उसके बाद ही इसको टक करेंगे। सेटिंग में हम सिर्फ ये ध्यान रखेंगे कि हर एक प्लीट के बीच में थोड़ी सी गैप हो ताकि कोई भी प्लीट अंदर की तरफ छुपी हुई ना रह जाए। और उसके बाद पीछे की तरफ भी हम इस लेंथ को बराबर पकड़ेंगे। अब देखिए, हमारा बॉटम साइड तो परफेक्टली ड्रेप हो चुका है। अब हम अपनी शोल्डर वाली प्लीट को यहाँ पे सेट करेंगे। देखिए, लास्ट में शोल्डर वाली प्लीट बनाने का ना एक अलग ही फिनिशिंग आती है साड़ी में। इससे ना आपकी जहाँ कहीं भी फिटिंग या फिर जो, जो भी हिस्सा आपका लूज़ पड़ जाता है वो आप यहाँ पे करेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ पे आप मेरी प्लीट अरेंज करने का तरीका देख सकते हो। अगर आपको ये थोड़ा सा फास्ट लगे तो आप इसको स्लो मोशन में करके भी देख सकते हो। लास्ट वाली प्लीट जो है ना उसको मैंने थोड़ा सा ज़्यादा पतला रखा है क्योंकि यहाँ पे फैब्रिक मेरी पूरी पड़ नहीं रही थी एक सिंगल प्लीट बनाने के लिए, तो इसीलिए मैंने एडजस्ट कर दिया है। अब यहाँ से बिल्कुल इसको टाइट करते हुए हम ले जाएंगे अपनी शोल्डर पे। शोल्डर पे अच्छी तरीके से इसको रखते हुए जहाँ पे हमें नीड हो रही है वहाँ पे हम एक पिन लगा देंगे। ध्यान रखिएगा कि आपकी जो ये बॉर्डर आपके नेक के पास आ रही है वो ज़्यादा ऊपर चढ़ी हुई ना दिखे। यहाँ पे बस मैं इसको ना दबा दूंगी एक साड़ी क्लिप की हेल्प से। कोई सेफ्टी पिन मैं यूज़ नहीं कर रही हूँ क्योंकि यहाँ पे मेरी जो ब्लाउज़ है वो भी सिल्क की है और साड़ी भी कॉटन सिल्क है, तो इसीलिए ब्लाउज़ भी आपकी डैमेज ना हो और साड़ी भी डैमेज ना हो, उसके लिए आप एक साड़ी क्लिप यूज़ कर सकती हैं। अब यहाँ पे अगर आपसे मान लीजिए थोड़ी बहुत फिनिशिंग में प्रॉब्लम हो रही है तो आप इस तरीके की क्लिप केवल आपके नेक वाले बॉर्डर को छोड़कर सभी प्लीट को एक जगह पे पकड़कर आप लगा सकती हैं, इससे भी आपको परफेक्शन मिल जाएगी। तो ये देखिए हमारी ड्रेपिंग हो चुकी है कंप्लीट। अब आप इसके साथ ज्वेलरीज ऐड कर सकती हैं, वेस्ट चेन कैरी कर सकती हैं and then you are ready to get to go. तो अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक कर सकती हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकती हैं अगर आप चैनल पर न्यू हो तो। मैं मिलती हूँ अपनी अगली नेक्स्ट वीडियो में। So till then take care and bye.